25 जनवरी 2024 पौश पूर्णिमा के दिन तुलसी पौधे के नीचे बांध देना। यह गुप्त चीज तुरंत ही जीवन के हर कश्टों से मिल जाएगी। आपको मुक्ती माता, लक्ष्मी जी, भगवान विश्णु जी के आशीरवाद से न सिर्फ आपके जीवन में होगी, धन की वर्षा, बल्कि इस उपाय को करने के बाद आप बन जाओगे। करोडपती खुशियों से भर जाएगा, आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी। पूरी दोस्तों, एक साल में बारह पूर्णिमा पड़ती है, परंतु इन में सबसे ज्यादा विशेश और खास महत्व अगर किसी को दिया गया है, वह पौश पूर्णिमा को दिया गया है, क्योंकि पौश पूर्णिमा के दिन भगवान विश्णु जी और माता लक्ष्म खुद धर्ती प्रवास करने आते हैं, शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन भगवान विश्णु जी माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं, दोस्तों पौश पूर्णिमा को देव दीपावली के रूप में भी मनाया जाता है, वेद लक्ष्मी योग योग, कर्म योग, सतलज योग, शुभ योग, जैसे पूरे बावन तरीके के योग बन रहे हैं, पौश पूर्णिमा हिंदू कैलेंडर के अनुसार एक अत्यधिक शुभ दिन समझा जाता है, यह पर्व मुख्य रूप से उन भक्तों के लिए बहुत महत रखता है, जो ईश्वर के साथ अपनी भक्ती को मजबूत बनाए रखना चाहते हैं, इस दिन भक्त अपने भगवान को प्रसंद करने के लिए कई ज्योतिश उपाय आजमाते हैं, इस दिन विशेश रूप से विश्नु जी की और माता लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है और उन्हें प्रसंद करने के उपाय आजमाए जाते हैं, वेद पुराणों में शास्त्रों में साफ साफ लिखा हुआ है कि पौश पूर्णिमा के दिन की गई जा साधना क्रिया कभी भी खाली नहीं जाती है। इस दिन आप किसी पवित्र नदी में जा करके सनान करेंगे, तो इसका आपको पलट करके करोडों गुना लाब मिलेगा। जिसके बारे में वेद पुराणों में लिखा हुआ है। तो मान के चलिए इतना ही उपाय करने भर से साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी और भगवान विश्नु जी का वर्दान और वो आशीरवाद आपको मिलेगा। और ज्योतिश शास्त्र में लिखा हुआ है। तो मान के चलिए आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। तो दोस्तों आईए, अब जानते हैं तुलसी की लड़की मिट्टी के चमतकारी उपाए। दोस्तों तुलसी न केवल एक पौधा है, बलकि तुलसी देवी है, सनातन धर्म में तुलसी गाय और पवित्र नदी को मा का दर्जा दिया जाता है। जैसे कि गंगा मा कहा जाता है, गाय को गौ माता कहा जाता है, उसी तरह तुलसी को तुलसी मया कहा जाता। तुलसी के पत्ते में साक्षाद भगवान विश्नु का वास समझा जाता है। इस धरा पर जो भी देवता मानव रूप में वित्रित हुए, उनमें से हर एक ने तुलसी की पूजा जरूर की है। तुलसी के पौधे में लगी मिट्टी में समस्त तीर्थों का वास समझा जाता है। दोस्तों, वास्तु शास्तर में कहा जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा लगा हो, उस घर में कभी भी किसी भी तरह के रोग नहीं आते। और अगर इसे सही दिशा में रखा जाए और नित्य इसका पूजन किया जाए तो उस घर में वास्तु दोश उत्पन्न नहीं होता। और यह भी समझा जाता है कि घर में किसी भी तरह की बड़ी अनहोनी होने से पहले तुलसी का पौधा सोख लेता है, अर्था तुलसी का पौधा उस बला को अपने पर लेता है और आपको माता की तरह सुरक्षा प्रदान करता है। खुद बलिदान दे कर हम सभी की रक्षा करता है, इसी लिए हमें अपने घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाना चाहिए दोस्तों। तुलसी के पौधे हमें शुद्ध ऑक्सीजन देने के साथ साथ अनेक तरह के चमतकारी लाभ भी प्रदान करता है, जिसके बारे में आज हम बताएंगे। और ब्रह्मदेव ने उसे भगवान विश्नु को सौपा दिया था। बदल जाएगी दोस्तों। आपकी हर समस्या का तोड, हर मंत्र तंत्र की गांठ तुलसी के माध्यम से निकाल सकते हैं। फिरवह धन की कमी हो, नजर बाधा हो, शादी में आ रहे अडचन हो, ग्रह दोश हो, कोई बीमारी हो, हर मर्ज की दवा है। तुलसी दोस्तों माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ती लगातार एक महीने तक बजरंगबली को तुम उसी के पत्ते लड़ू के साथ साथ या फिर किसी मिश्ठान के साथ चढ़ा दें, उसकी कोई भी मनो कामना हो, जरूर पूर्ण हो जाती है। तुलसी की मंजरी उतारने से चल रही समस्याएं ततकाल दूर हो जाती है। कई लोग करजे के बोज से परेशान हो जाते हैं, कुछ लोगों के बच्चों की शादी होने में चाहती हैं, तो तुलसी की मंजरी उतारने से उनके जीवन में चल रही सभी समस्याएं तुरंत ही दूर हो जाती है, जिस व्यक्ति के जीवन में समस्या है, उसे ही मंजूरी उतारने के लिए बोले, तुलसी के पौधे में अनेक चमतकारी गुण पाए जाते हैं, इसकी जड़ती थोड़ी सी मिट्टी, तुलसी के गिरे हुए सूखे पत्ते और थोड़ी सी मंजरी, इन तीन में आगे बढ़ने में कोई परेशानी आ रही है, कठिनाईयां आ रही है, लगता है कि सब कुछ रुकसा गया है, तो इन्हें नहाने के पानी में डाल कर नहाएं, तुलसी की जड़ की मिट्टी बहुत प्रभावी होती है, नहाने के पानी में केवल इस मिट्टी को डाल कर तब भी आपके जीवन से बहुत सारे दोस्त समय हो जाएंगे, आपके जीवन में बरकत आएगी, आपको आगे बढ़ने से कोई ताकत रोक नहीं पाएगी। आप हजारों रुपए खर्च करने से भी नहीं ले पाएंगे, तो जो हम वीडियो में आपको बता रहे हैं, उसे ध्यान से सुनना और पूरा वीडियो जरूर देखना, आधा अधूरा ज्यान हमेशा घातक साबित होता है, आगे इसके और भी लाभ बताएंगे, जो आपको लाखों करोडों का फाइदा पहुँचा सकते हैं, दोस्तों, हर रोज तुलसी का पत्ता हमें खाना चाहिए, जो व्यक्ति ऐसा करता है, उसके पूरे जीवन भर, सर्दी खांसी, जुकाम बुखार ऐसी बीमारिया नहीं होती, परंतु इसे निरंतर करते रहे, बीच में छ पशकता ही नहीं है, अगर आप अपनी रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ाना चाहते हैं, तो बस हर रोज एक तुलसी का पत्ता खाना शुरू कर दें, ध्यान रखें रविवार को, तुलसी के पत्ते कभी भी तोड़े नहीं जाते, तो एक दिन पहले शनिवार के दिन, दो पूर्णिमा और एका दशी के दिन, तुलसी के पत्ते नहीं तोड़े जाते, और बिना सनान किये हुए, तुलसी को तोड़ कर जो मानव पूजा कर करता है, वह अपराधी होता है, उसकी की हुई पूजा निश्फल हो जाती है, इसका और एक चमतकारी फायदे बता आते है अगर आप निर्धारित संख्या में छह महीने तक तुलसी के पत्ते खाते हैं, निर्धारित संख्या मतलब अगर आप चार की संख्या में खा रहे हैं, तो रोज चार पत्ते ही खाने हैं, और अगर आप पांच की संख्या में खा रहे हैं, तो आपको रोज पांच की संख् और दिन में एक बार सुभह सनान करने के बाद भगवान का पूजन करने के बाद और इस पूरे का हाल में आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा, देखना आपको गरिमा, महिमा, लगिमा, सहित, आठ तरह की सिध्धियां प्राप्त हो जाएंगे। कर्ये को संभव बनाना इन सिध्धियों की मदद से हो सकता है, संसार में अनेक पुन्य आत्मा है, जिन्हें कई तरह की सिध्धियां प्राप्त हैं, निर्धारित संख्या में छेह महीने तक तुलसी दल खाते हैं, तो आपको इन अश्ट सिध्धियों की प्राप्ती होगी, ज इससे व्यक्ती असंभव कार्य को संभव कर सकता है, जरा सोचिए इस तरह के विशेश प्रयोगों के द्वारा आप अपनी जिन्दगी किस तरह बदल के रख सकते हैं, हमेंने इसलिए बता रहे हैं, ताकि आपका जीवन अत्यंत सुख में हो जाए, तो दोस्तों टूल के पत्ते खाना शुरू कर दें, इससे शरीर रोग मुक्त रहता है, जो लोग रोगों से मुक्त रहना चाहते हैं, वे तुलसी के पत्तों का रोजाना नियमित सेवन करें, चलिए अब जानते हैं तुलसी के, और कुछ विशेश दोस्तों, जिन लोगों पर बाधाएं, नकार उर्जा आपको घेर लेती है, अगर आप चाहते हैं कि भूत प्रेत बाधा, नजर दोश, किसी की हाय बद्दुआ, कभी भी आप होना लगे, तो आपको तुलसी के पौधे की एक सूखी जड लेनी है, उसे चांदी के ताबीज में रखकर, लाल रंग के धागे में डाल कर आपको गले में पहन है, कभी भी आपको भूत प्रेत बाधा नजर दोश नहीं लगेगा, जो लोग भूत प्रेत बाधा से परेशान हैं, ऐसे व्यक्ती तुलसी की मिट्टी नहाने के पानी में डाल कर स्नान करना शुरू करें, प्रेत बाधा आपके आसपास भी नहीं गोर निराशा चा गई है, गोर संकट आते रहते हैं, आपके अपने भी पराय होगा आए हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए, तो आप तुलसी के पत्ते की माला बनाकर बजरंग बली और भगवान श्री राम की मूर्तिया तस्वीर पर टिकी इस दि बड़े से बड़े संकट परेशानिया कर्ज का बोज तक दूर हो जाएगा, आपको एक हफते में ही इसके परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे और एक महीने में पूरे तरीके से आप संकट मुक्त हो जाएंगे, इसमें से कोई भी उपाय आप करें और पूरे विश्वास औ आपके कारियों को सफल करने के लिए विवश हो जाते हैं, बेटी की शादी में दिक्कत आ रही है या शादी बार-बार तूट रही है, तो आदत बना लें कि प्रतिधिन नियमित रूप से तुलसी को जल चढ़ाएं, इसके साथ ही जल अर्पित करने के बाद तुलसी के सा उत्रवार को तुलसी में कच्चा दूध अर्पित करें, मिठाई का भोग लगाएं, भोग लगाने के बाद बचा हुआ प्रसाद किसी सुहागन को दान कर दें, ऐसा करने से बिजनेस में लाब के योग बनने लगेंगे दोस्तों, आपके घर में जो तुलसी पौधा लग तो इससे धन की प्राप्ती होती है, इससे आपके घर में धन निरंतर आता रहेगा, बशर्ते आप उसकी अच्छे से देखभाल करें, नियमित पूजन करें, तुलसी का पौधा, अगर आप पश्चिम दिशा में रखते हैं, तो घर में सुख शान्ती और वैभव का वास ह होता है, अगर पूर्व की तरफ रखते हैं, तो निरोग माया प्राप्त होती है, और इससे शत्रु नाश हो जाता है, हर शत्रु का मतलब कि आपके घर में दुख तकलीफ, ली परेशान, ऐसे शत्रु जो आने वाले होंगे, उन्हें तुलसी मैया नश्ट कर देती है, पर जन्तु ऐसे व्यक्ती दरिद्री रहते हैं, दरिद्री होने का एक कारण यह भी हो सकता है, कि वह तुलसी के पौधों को दक्षिनी दिशा में रखा होना, तो तुलसी को रखने में दिशा का खास रूप से ध्यान जरूर रखना चाहिए, फिर देखना, तुलसी के शुभ प्रभाव आपको कहां से कहां पहुचा देते हैं, आपको इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि तुलसी के पौधे को परियाप्त धूप लगे, जहां भी तुलसी का पौधा रखा जाता है, वहां के आसपास हमेशा साफ सफाई होनी चाहिए दोस्तों, इसी के साथ तुल पाने के पानी में तुलसी डालने से शरीर से नकारात्मक उर्जा का वास नहीं होता, साथ ही आप अगर भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप की पूजा करते हैं, तो उसमें आप तुलसी के सूखे पत्तों का इस्तिमाल कर सकते हैं, मा, लक्षमी की कृपा प्राप्त करने के लिए लाल रंग के कपड़े में तुलसी की सूखी पत्तियों को बांध कर उस स्थान पर रख दें, जहां आप अपना धन रखते हैं, ऐसा करने से मा, लक्षमी की कृपा बनी रहती है, व्यक्ति को आर्थिक समस्या से जूजना नहीं पढ़ता है, व्यक्ति की आर्थिक उन्नती होती है,